हेलो फ्रेंड, फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल मेजर Target पर। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम लोग class 10 के साइंस का जो फर्स्ट चैप्टर है physics का prakash ka pravartan के, यहाँ पे हम लोग टोटली जो है ना 40 मोस्ट इंपोर्टेंट है objective questions को पढ़ाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले हम लोग जो है ना class 10 के physics का प्रथम चैप्टर prakash ka pravartan के सभी महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न को कवर कर चुके हैं। अगर आप वो क्लास को कर देते हैं यानी कि कर लेते हैं ना, तो आपके एग्जाम में ये objective प्रश्न सभी प्रश्न को अच्छी तरीके से सोल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो वो फटाफट से क्लास को जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। इसी वीडियो के नीचे में हम लोग लिंक डाल देंगे, वहाँ से जा कर के देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। prakash ka pravartan का जो सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हम कराए थे, जो भी अभ्यर्थी नहीं क्लास किए उसका, तो आप लोग क्लास को जरूर कर लीजिएगा। तो आज की इस क्लास में हम लोग काफ़ी महत्वपूर्ण है physics का जो फर्स्ट चैप्टर है prakash ka pravartan के 40 मोस्ट इंपोर्टेंट है objective question यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न को पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये ये क्लास आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे क्लास का टाइम को नोट कर लीजिए, जो भी अभ्यर्थी नए हैं, जिसको भी क्लास का नए पता नहीं है ना, तो क्लास का टाइम को नोट कर लीजिए। दोपहर में डेली 1 बजे दोपहर में क्लास होगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे शाम 7 बजे क्लास होगी, ठीक है। और इनके साथ साथ मॉर्निंग में 6 बजे सुबह में क्लास होगी। ये तीन क्लास को सभी जरूर कीजिएगा डेली, प्रत्येक दिन क्लास चलेगी, ठीक है। और दोस्तों वेबसाइट पर डेली ऑनलाइन टेस्ट चलती है, तो जो भी विद्यार्थी को ऑनलाइन टेस्ट देने नहीं आता है तो इसी वीडियो में हम बता देंगे कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। और दोस्तों इनके साथ साथ जो भी क्लासेज चलेगी ना, तो उसका पीडीएफ फ्री में, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। तो पीडीएफ कैसे डाउनलोड कीजिएगा हम इसी वीडियो के लास्ट में बता देंगे, ठीक है। तो फटाफट से यहाँ पे क्लास को लाइक कर दीजिएगा। उससे पहले जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से फटाफट से मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 6206076569। इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोले कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना सबसे पहले व्हाट्सएप ग्रुप में आपको जोड़ देंगे। तो चलिए दोस्तों फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिए, क्लास को बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर कीजिएगा। तो आज का जो फर्स्ट प्रश्न है दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्रकाश की किरणें गमन करती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, बोर्ड एग्जाम 110% पूछे जाएंगे। आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों प्रकाश की जो किरणें होती है ना, ये हमेशा कौन सी रेखा में गमन करती है। तो देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया गया सीधी रेखा में या फिर टेढ़ी रेखा में, या फिर किसी भी दिशा में, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया इनमें से कोई नहीं। जो भी विद्यार्थी ये क्लास टेन के फिजिक्स का प्रथम चैप्टर prakash ka pravartan का जो सब्जेक्टिव वाला क्वेश्चन है यहाँ पे आंसर कर चुके हैं तो वो इजीली बता देंगे, ठीक है। जो प्रकाश होती है ना दोस्तों, ये सीधी रेखा में गमन करती है, ठीक है। प्रकाश जो होती है ये हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है। और दोस्तों ये प्रकाश के क्या क्या स्रोत है, जैसे कि ललटन हो गया, टॉर्च हो गया, फ्लैश लाइट, ये सब से जो प्रकाश निकलती है ना हमेशा सीधी रेखा में निकलती है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे प्रकाश का स्रोत देख सकते हैं, मान लीजिए सन है और इससे जो प्रकाश निकलती है ना दोस्तों हमेशा सीधी रेखा में निकलती है, ठीक है। एक दूसरे के सीधी रेखा समांतर निकलती है और सीधी रेखा में निकलती है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि प्रकाश की प्रकाश की किरणें सीधी रेखा में गमन करती है, कौन सा रेखा में दोस्तों, सीधी रेखा में, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे ज़्यादा होती है, तो आप सभी को याद होना चाहिए दोस्तों, निर्वात या फिर शून्य में प्रकाश की चाल सबसे ज़्यादा होती है। अगर आपके एग्जाम में ये भी पूछा जाए कि कितना होती है, तो तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड होती है, ठीक है। इसको अब अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि नेक्स्ट लेवल के हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण आपके बोर्ड एग्जाम में 110 परसेंट पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं, ये भी हम सब्जेक्टिव वाला क्लास में पढ़ा चुके हैं। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं, दो नियम होते हैं। तो सबसे पहला नियम ये होता है दोस्तों, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया लंब, ये जो होते हैं ना तीनों एक ही बिंदु पर होते हैं, ठीक है। और दोस्तों दूसरा नियम ये होता है कि आपतन कोण तथा परावर्तन कोण ये दोनों आपस में बराबर होते हैं। कहने का अर्थ है कि आपतन कोण को कोण आई के द्वारा दिखाते हैं और परावर्तन कोण को हम लोग कोण आर के द्वारा दिखाते हैं, ठीक है। तो आपको ये दोनों नियम पता होना चाहिए, इसका क्लास हम करा चुके हैं। तो सबसे पहला नियम क्या होता है दोस्तों, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया लंब तीनों एक ही बिंदु पर होते हैं। और दोस्तों जो दूसरा नियम होते हैं ना वो क्या होते हैं कि आपतन कोण तथा परावर्तन कोण ये दोनों आपस में बराबर होते हैं। इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। और दोस्तों हम ये भी आपको बताए थे कि प्रकाश के परावर्तन क्या होते हैं। जब भी कोई प्रकाश किरण किसी माध्यम से चलकर किसी चिकने सतह या फिर दर्पण से टकराने के बाद पुनः उसी माध्यम में लौट जाती है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, prakash ka pravartan कहते हैं। उम्मीद करते हैं सारा कुछ आपको अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिएगा तीसरा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में 110 परसेंट पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसी कार का अग्रदीप, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, हेडलाइट कहते हैं, में प्रयुक्त दर्पण निम्नलिखित में कौन सा होता है, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो आपका कोई भी वाहन हो सकता है, कोई भी कार हो सकता है या फिर कोई भी आपका बाइक, मोटरसाइकिल कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो उसमें जो हेडलाइट होता है, अग्रदीप होता है, ये आपका क्या है दोस्तों, अग्रदीप हेडलाइट है।
इसमें जो दर्पण होता है ना, इसमें कौन सा दर्पण का हम लोग उपयोग करते हैं, ठीक है, आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों। ये कोई भी कार, कोई भी कार, मोटर गाड़ी या फिर कुछ भी रहे, उसका जो हेडलाइट होता है, अग्रदीप होता है, उसमें हम लोग कौन सा दर्पण का उपयोग करते हैं? उसमें हम लोग अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। कौन सा दर्पण का? अवतल दर्पण, ठीक है, क्योंकि अवतल दर्पण जो होते हैं ना दोस्तों, रिफ्लेक्टर के रूप में ऑटोमोबाइल हो गया, मोटर वाहन, टॉर्च लाइट, रेल इंजन, ये सब में हेडलाइट के रूप में अवतल दर्पण का ही उपयोग किया जाता है, ठीक है। क्यों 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 किया जाता है दोस्तों? जो भी प्रकाश स्रोत होते हैं ना, दर्पण के फोकस पर फिक्स किया जाता है, ठीक है। लाइट को कहाँ पे फिक्स किया जाता है? प्रकाश स्रोत जो होते हैं, प्रकाश स्रोत को दर्पण के फोकस पर फिक्स किया जाता है ताकि प्रकाश की किरणें काफ़ी लंबी दूरी तय कर सके, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके एग्जाम में 110% पूछे जाने वाले प्रश्न को यहाँ पे सम्मिलित किए हुए हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हो, ठीक है, आपका प्रतिबिंब सीधा प्रतीत होता है, संभवतः दर्पण क्या होगा, ठीक है। काफ़ी सिंपल प्रश्न है। तो फ्रेंड हम पढ़े हुए थे सब्जेक्टिव वाले क्लास में कि एक दर्पण होता है समतल, एक दर्पण होता है उत्तल। ये दोनों दर्पण के सामने प्रतिबिंब को आप कितनी ही दूरी पर खड़े रखे हैं, इसका जो प्रतिबिंब बनेगा ना दोस्तों, सिर्फ मतलब कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका कौन सा दर्पण है, समतल दर्पण है, जो हम लोग घरों में ऐनक के रूप में इसका, इसका इस्तेमाल करते हैं। और दोस्तों ये आपका क्या है दोस्तों, साइड मिरर है, ठीक है। इसका उपयोग हम लोग पीछे के वाहन मतलब पीछे का दृश्य देखने के लिए इसका उपयोग करते हैं। और दोनों में जो प्रतिबिंब बनता है ना दोस्तों, कैसा बनता है, सीधा बनता है। इसमें भी सीधा बनता है और इसमें भी सीधा बनता है, कितने ही दूर खड़े हो जाए। तो यहाँ पे क्वेश्चन आपसे यही पूछ रहा है कि किस दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हो, आपका प्रतिबिंब हमेशा सीधा प्रतीत होता है, यानी कि सीधा बनता है। तो वो कौन कौन सा दर्पण होता है, एक होता है आपका उत्तल दर्पण, एक होता है आपका समतल दर्पण। तो ये आपको दोनों को अच्छी तरीके से याद होना चाहिए, ठीक है। और दोस्तों जो समतल दर्पण होते हैं उसमें कैसा प्रतिबिंब बनता है, काल्पनिक बनता है। कैसा बनता है दोस्तों, आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जो समतल दर्पण होते हैं उसमें किस तरह का प्रतिबिंब बनता है, सीधा तो बनता है, काल्पनिक और सीधा बनता है। उसी प्रकार जो उत्तल दर्पण होते हैं ना दोस्तों, इसमें प्रतिबिंब कैसा बनता है, काल्पनिक और सीधा बनता है। इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। काल्पनिक और सीधा, और इसमें छोटा बनता है, वस्तु से छोटा बनता है, और इसमें आपका बराबर बनता है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम 110% पूछे जाने वाले प्रश्न को यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, यानी कि सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे बार बार हम आपको बताते हैं कि कौन ऐसा माध्यम है जिसका अपवर्तनांक जो होते हैं ना सबसे ज़्यादा होते हैं, मैक्सिमम होते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे काफ़ी सारे पदार्थ दिया हुआ है, अगर आप सभी का अपवर्तनांक देखिएगा ना तो सभी का अपवर्तनांक में से जो कांच का अपवर्तनांक मतलब ये हीरा जो है ना दोस्तों, हीरा का अपवर्तनांक क्या है दोस्तों, सबसे ज़्यादा है, यानी कि सबसे अधिक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है दोस्तों, 2.42 होते हैं, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि कांच का अपवर्तनांक कितना होते हैं, एक दशमलव फाइव होते हैं, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये दोनों में से कोई एक प्रश्न आपके एग्जाम में 2024 के एग्जाम में 110% पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे जो भी कुछ हम आपको बता रहे हैं एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों ये जो हीरा होते हैं ना, ये किसके अपरूप होते हैं, तो कार्बन के अपरूप होते हैं। आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि ये हीरा किसके अपरूप होते हैं, कार्बन के अपरूप होते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, छठा नंबर प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रकाश की चाल सबसे ज़्यादा कौन सा माध्यम में होता है, तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे चार को पदार्थ दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे इसका अपवर्तनांक दिया हुआ है, प्रकाश की चाल दिया हुआ है, किस माध्यम में कितना मतलब प्रकाश की चाल है, यहाँ पे अपवर्तनांक नहीं होगा, प्रकाश की चाल होगा, ठीक है। स्पीड यहाँ पे हो जाएगा प्रकाश की चाल, स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन सा पदार्थ है जिसकी अलग अलग, आप सभी को ये सबसे पहले पता होना चाहिए, प्रकाश की जो चाल होती है ना दोस्तों अलग अलग माध्यम में अलग अलग होती है, जैसे कि कांच, पानी, निर्वात, तारपीन का तेल, ये अलग अलग माध्यम है, अलग अलग पदार्थ है और इसमें सभी में प्रकाश की चाल अलग अलग होगा, ठीक है। तो आप सभी को ये भी पता होना चाहिए कि प्रकाश की चाल जो होती है ना दोस्तों सबसे ज़्यादा किस में होती है, निर्वात में होती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, शून्य या हवा कहते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं निर्वात में जो प्रकाश की चाल होती है ना कितना होती है दोस्तों, तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड होती है। और यहाँ पे कांच में प्रकाश की चाल देख सकते हैं दो गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड, पानी में भी दिया हुआ है और तारपीन का तेल में भी दिया हुआ है। तो जब भी आपसे पूछा जाए कि किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है, तो निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है। और हम आपको ये भी बताए हुए हैं सब्जेक्टिव वाले क्लास में कि अलग-अलग माध्यम में प्रकाश की चाल अलग-अलग होती है, ठीक है, आपको ये भी पता होना चाहिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके एग्जाम में 110% है पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दर्पण सूत्र क्या होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, मिरर फॉर्मूला कहते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो दर्पण सूत्र होते हैं क्या होते हैं, एक बट्टे भी प्लस एक बट्टे यू बराबर जो होते हैं ना एक बट्टे एफ होते हैं। तो फ्रेंड ये जो भी होते हैं ना प्रतिबिंब दूरी होते हैं, और यू जो होते हैं वस्तु दूरी होते हैं, ठीक है, और एफ जो होते हैं आपका फोकस दूरी होते हैं। तो दर्पण जो सूत्र होते हैं वो क्या होते हैं, एक बट्टा भी प्लस एक बट्टा यू बराबर एक बट्टा एफ होते हैं। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों इसी में अगर लेंस सूत्र पूछा जाए कि लेंस सूत्र क्या होते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड लेंस सूत्र क्या होते हैं कि एक बटा भी माइनस एक बटा यू बराबर एक बटा एफ। कुछ नहीं करना है यहाँ पे चेंजिंग, सिर्फ और सिर्फ प्लस की जगह यहाँ पे आपका माइनस हो जाएगा, ठीक है। दर्पण सूत्र में यहाँ पे प्लस होते हैं तो यहाँ पे लेंस सूत्र में यहाँ पे आपका माइनस होते हैं। ये दोनों का अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर बीच में प्लस रहेगा तो आपका दर्पण सूत्र हो जाएगा, अगर बीच में यहाँ पे माइनस रहेगा तो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, लेंस सूत्र हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके एग्जाम में 110% पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा दर्पण आमतौर पर वाहनों में पीछे देखने के दर्पण के रूप में उपयोग किया जाता है। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, ठीक है। आप सभी को पता होना चाहिए, जो भी दर्पण होते हैं जो फ्रंट में लगा होता है, दोनों साइड में लगा होता है या फिर बीच में भी कहीं कहीं लगा होता है, तो उसको जो है ना दोस्तों, उसको किस लिए लगाया जाता है, ठीक है। आप सभी को पता होना चाहिए, पीछे देखने के लिए लगाया जाता है, पीछे का दृश्य देखने के लिए लगाया जाता है। और वो कौन सा दर्पण होता है वही आपको बताना है। तो फ्रेंड वो आपका कौन सा दर्पण होता है, उत्तल दर्पण होता है। इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। उत्तल दर्पण क्यों होता है, क्योंकि जो उत्तल दर्पण होता है ना दोस्तों, इसमें प्रतिबिंब बनता है वस्तु से छोटा, वस्तु से छोटा बनता है, उसके बाद सीधा बनता है, उसके बाद क्या बनता है दोस्तों, काल्पनिक बनता है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। और यहाँ पे जो उत्तल दर्पण का जो सबसे बड़ी खासियत होता है ना दोस्तों, ये बहुत बड़े एरिया को एक छोटा सा मिरर कवर कर सकता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, जो ये जो आपका फ्रंट मिरर है, फ्रंट में लगा हुआ ये मिरर है, उत्तल दर्पण है, ठीक है। कौन सा दर्पण है, उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण की जो सबसे बड़ी खासियत होती है, ये छोटा सा मिरर है, ये बहुत बड़े बहुत बड़े एरिया को कवर कर सकता है। एक ही एक ही छोटा सा मिरर में देखिएगा दोस्तों, एक बड़ा सा वाहन को कवर कर रहा है, एक व्यक्ति को कवर कर रहा है और पीछे का पूरा दृश्य को कवर कर रहा है इजीली, ठीक है। ये होता है आपका खासियत उत्तल दर्पण का। और उत्तल दर्पण का जो ये भी होता है दोस्तों, किस तरह का प्रतिबिंब बनता है, सीधा बनता है, वस्तु से छोटा बनता है और दोस्तों काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए कि उत्तल दर्पण में कैसा प्रतिबिंब बनता है, काल्पनिक, सीधा और वस्तु से छोटा, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए फ्रेंड, यहाँ पे आपको बताना है कि उत्तल दर्पण के सामने एक वस्तु को रखा गया है, इसकी प्रकृति, इसकी प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी। काफ़ी सिंपल है, हम आपको आपको बार बार बताते हैं। उत्तल दर्पण के सामने कोई भी वस्तु को रख लीजिए, इसका जो प्रतिबिंब की जो प्रकृति होगी ना दोस्तों, नेचर ऑफ इमेज कैसा होगा दोस्तों, वर्चुअल होगा। कैसा होगा, काल्पनिक होगा। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। काल्पनिक तो होगा ही होगा, इनके साथ साथ सीधा भी होगा और छोटा भी होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लीजिएगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है, देखिएगा दोस्तों कि किस दर्पण का उपयोग सामान्यतः वाहन का पक्ष मतलब पार्श्व पक्ष दृश्य दर्पण के रूप में किया जाता है, ठीक है। ये प्रश्न बार बार रिपीट हो रहा है, अलग अलग टाइप का अलग अलग तरह से पूछा जाता है आपके एग्जाम में। तो यहाँ पे प्रश्न ये कराया कि किस दर्पण का उपयोग सामान्यतः वाहनों का पक्ष दृश्य दर्पण के रूप में उपयोग किया जाता है। पक्ष दृश्य कहने का अर्थ होता है साइड मिरर, ठीक है। तो हम आपको बार बार बताते हैं दोस्तों, वो आपका कौन सा दर्पण होता है, उत्तल दर्पण होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा, आपको बताना है कि निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है, यानी कि पॉजिटिव होती है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए, ये आपका एक होता है अवतल दर्पण, एक होता है उत्तल दर्पण, ठीक है। कोई भी दर्पण रहे वस्तु को हमेशा बाईं ओर रखा जाता है, दर्पण के सामने रखा जाता है, ठीक है, बाईं तरफ रखा जाता है। और दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए जो उत्तल जो अवतल दर्पण होते हैं वस्तु को हम लोग किस साइड रखते हैं, बायां तरफ रखते हैं। किस साइड रखते हैं दोस्तों, बायां तरफ। और इसका प्रतिबिंब भी जो बनता है ना दोस्तों बायां तरफ ही बनता है। किस तरफ बनता है, बायां तरफ ही बनता है। इसको अच्छी तरीके से याद रखिएगा। कोई भी दर्पण रहे, ये आपका अवतल दर्पण है और ये आपका उत्तल दर्पण है, ठीक है, दोनों अलग अलग दर्पण है। जो अवतल दर्पण होते हैं, ये आपका अवतल दर्पण है। जो अवतल दर्पण होते हैं ना, इसमें हम लोग प्रतिबिंब को, वस्तु को हम हमेशा बाईं तरफ रखते हैं, आपका वस्तु है बाईं तरफ रखते हैं, ठीक है। और इसका जो प्रतिबिंब बनता है दोस्तों किस साइड बनता है, बायां तरफ ही बनता है, ठीक है। और दोस्तों ये बायां तरफ क्या होता है दोस्तों, नेगेटिव होता है। बायां तरफ क्या होता है, नेगेटिव होता है। प्रतिबिंब जिस तरफ बनेगा उस तरफ तो फोकस होगा ना, फोकस होते हुए गुजरेगा तो वही तभी तो प्रतिबिंब बनेगा। और दोस्तों यहाँ पे क्या देख रहे हैं आप, ये आपका उत्तल दर्पण है। उत्तल दर्पण में जो वस्तु को रखा जाता है बायां तरफ रखा जाता है, बाईं ओर रखा जाता है, लेकिन इसका जो प्रतिबिंब बनता है ना दोस्तों किस किस साइड बनता है, दर्पण के पीछे बनता है, ठीक है, दाहिनी ओर बनता है, ठीक है। और दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए, फोकस देख सकते हैं, ये फोकस किस साइड है दोस्तों, फोकस दूरी यहाँ पे हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। फोकस जो है यहाँ पे देख सकते हैं दाईं ओर है, यानी कि इसका जो प्रतिबिंब होगा ना दोस्तों क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। और इसका प्रतिबिंब किस साइड बनेगा दोस्तों, दाहिना तरफ बनेगा, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ को अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, चाहे अवतल दर्पण रहे या फिर उत्तल दर्पण रहे, हमेशा वस्तु को बायां तरफ रखा जाता है। अवतल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है बाईं तरफ और उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है दाहिनी तरफ। और दोस्तों जो अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो नेगेटिव होती है, लेकिन जो उत्तल दर्पण होती है इसकी जो फोकस दूरी होती है आपका क्या होती है दोस्तों, पॉजिटिव होती है, ठीक है। चलिए ये आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके एग्जाम 110% पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नई कार्तेशियन परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए बिंब की दूरी ली जाती है, ठीक है। तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों, काफ़ी सिंपल प्रश्न है।
नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार, ठीक है, नई कार्तीय, यहाँ पे लिखा हुआ है कि नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए बीम की जो दूरी ली जाती है ना दोस्तों, वो क्या ली जाती है आप सभी को पता होना चाहिए। ये आपका अवतल दर्पण है और ये आपका क्या है दोस्तों, मुख्य अक्ष है, ठीक है। तो नई नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए जो बीम की दू, जो दूरी ली जाती है ना दोस्तों, वो क्या ली जाती है, नेगेटिव ली जाती है। क्या बाई तरफ, मतलब दर्पण के सामने बाई तरफ होगा ना दोस्तों, तो बाई तरफ जो मापी गई दूरियां होती है वो क्या होती है, नेगेटिव होती है। और दोस्तों दर्पण के पीछे दाहिनी ओर जो मापी गई दूरियां होती है वो आपका क्या होती है दोस्तों, पॉजिटिव होती है। क्या होती है, पॉजिटिव। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। तो दर्पण के सामने बाई और मापी गई दूरियां धना ऋणात्मक होती है और दर्पण के पीछे दाहिनी ओर मापी गई दूरियां क्या होती है दोस्तों, धनात्मक होती है और इधर आपका क्या होता है, ऋणात्मक होती है, ठीक है। तो ये आपको याद कर याद रखना है। और दोस्तों मुख्य अक्ष के लंबवत, ये आपका मुख्य अक्ष हो गया, मुख्य अक्ष के लंबवत ऊपर की ओर जो मापी गई दूरियां होती है ना वो क्या होती है दोस्तों, नेगेटिव होती है। क्या होती है, नेगेटिव। और मुख्य अक्ष के लंबवत नीचे की ओर मापी गई दूरियां क्या होती है, सॉरी ऊपर की ओर मापी गई दूरियां पॉजिटिव होती है, ठीक है। मुख्य अक्ष के लंबवत ऊपर की ओर मापी गई दूरियां पॉजिटिव यानी कि धनात्मक होती है और मुख्य अक्ष के लंबवत नीचे की ओर मापी गई दूरियां क्या होती है, नेगेटिव होती है, ठीक है, यानी कि ऋणात्मक होती है। और दर्पण के सामने बाई और मापी गई दूरियां धनात्मक होती है और दर्पण के पीछे दाहिनी और मापी गई दूरियां क्या होती है, इधर धनात्मक और इधर आपका ऋणात्मक होगा, ठीक है। इधर आपका क्या होता है दोस्तों, ऋणात्मक होता है, बायां तरफ ऋणात्मक होता है, दाहिना तरफ पॉजिटिव होता है, ऊपर में प्लस नीचे में माइनस होता है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। तो ये वही प्रश्न कर रहा है कि कह रहा है कि नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए बीम की दूरी क्या ली जाती है, सामने में, तो सामने में क्या क्या हो जाएगा दोस्तों, ऋणात्मक हो जाएगा यानी कि नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। यदि किसी समबाहु त्रिभुज यानी कि प्रिज्म में निर्गत कोण और विचलन कोण क्रमशः 40 डिग्री है और 30 डिग्री है, तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि आपतन कोण क्या होगा। तो जब भी निर्गत कोण और विचलन कोण दिया हुआ रहेगा और कौन सा त्रिभुज रहेगा, समबाहु त्रिभुज यानी कि प्रिज्म रहेगा, तो आपतन कोण जब भी पूछेगा तो आप लोग सिंपली क्या कर दीजिएगा दोस्तों, दोनों को ऐड कर दीजिएगा। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 70 डिग्री हो जाएगा, जो कि यहाँ पे ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों उससे पहले जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए हैं तो जल्दी से फटाफट से आप लोग क्लास को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से आप फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन आएगा, इसको जो है ना बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में अभी तक नहीं जुड़े हैं तो और एक बार नंबर देते हैं, मेरा नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. इस इस पे हाई कीजिए, आप जो है ना दोस्तों व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाएंगे, ठीक है। व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने से काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे तो आपको ऑनलाइन टेस्ट का बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे कोई भी क्लास का पीडीएफ आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट में जाकर के, और यहाँ पे डेली क्लास का लिंक मिलेगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे क्लास का टाइम को नोट कर लीजिए, दोपहर में डेली एक बजे क्लास होगी और यहाँ पे शाम सात बजे क्लास चलेगी। और दोस्तों यहाँ पे देखिएगा मॉर्निंग में छः बजे क्लास चलेगी, है आपका तीन क्लास डेली चलेगी, रेगुलर चलेगी, ठीक है। तो इसलिए डेली यहाँ पे आपको क्लास करते हुए जाना है, ठीक है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके एग्जाम में 110% पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपसे ये कराएगी निम्नलिखित में कौन उत्तल दर्पण की फोकस दूरी है जिसकी वक्रता त्रिज्या 32 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा दोस्तों दर्पण कौन सा है, उत्तल दर्पण है। और उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है दोस्तों वो क्या होती है, नेगेटिव है फिर पॉजिटिव। तो आप कहेंगे सर पॉजिटिव होती है, बिल्कुल सही पॉजिटिव होती है। तो फ्रेंड यहाँ पे आर का मान कितना दिया हुआ है, त्रिज्या वक्रता त्रिज्या 32 सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि एफ यानी कि फोकस दूरी क्या होगी। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो फोकस दूरी होती है ना वो वक्रता त्रिज्या की क्या होती है, आधी होती है। तो यहाँ पे आर की जगह बत्तीस रख देंगे, बटे टू कर देंगे। इसको जब आप काटेगा तो सोलह दुना बत्तीस हो जाएगा, यानी कि सोलह सेंटीमीटर फोकस दूरी हो जाएगी, धनात्मक होगी क्योंकि दर्पण उत्तल है। उत्तल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है दोस्तों, धनात्मक होती है। इसीलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपकी एग्जाम में एक सौ दस परसेंट है, गारंटीड प्रश्न पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दंत विशेषज्ञ जो टीथ मतलब टीथ स्पेशलिस्ट होता है, किस दर्पण का उपयोग मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए करता है, ठीक है। तो फ्रेंड जो भी डॉक्टर लोग होते हैं वो कौन सा दर्पण का उपयोग करते हैं मरीजों का दांतों को देखने के लिए, बड़ा करने के लिए, वो आपका अवतल दर्पण होते हैं दोस्तों। अवतल दर्पण ये आपका कौन सा दर्पण होते हैं, अवतल दर्पण। ये डॉक्टर जो है ना दर्पण के माध्यम से दांत को देख रहा है, ये कौन सा दर्पण है, अवतल दर्पण है। अवतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है ना दोस्तों, वस्तु से बड़ा करके प्रतिबिंब को बनाता है, ठीक है, वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बनता है। और दोस्तों ये जो दांत मतलब जो डॉक्टर लोग होते हैं जिसको हम लोग क्या कहते हैं, ई एन टी कहते हैं, मतलब आँख नाक कान, ठीक है। इसमें कौन सा दर्पण का उपयोग किया जाता है, अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। इसीलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके एग्जाम में 110% गारंटीड प्रश्न है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास क्या कहलाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए <clears throat> ये आपका कौन सा दर्पण है दोस्तों, ये अवतल दर्पण है, आपका उत्तल दर्पण है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो आपका वृत्ताकार सीमा रेखा का जो व्यास है ना दोस्तों, ये क्या कहलाएगा, द्वारक कहलाएगा। क्या कहलाएगा, द्वारक। और दोस्तों हम लोग द्वारक को किसके द्वारा दिखाते हैं, ए के द्वारा दिखाते हैं, यानी कि किसी दर्पण की कुल लंबाई उसका क्या कहलाती है दोस्तों, द्वारक कहलाती है। या फिर इसको इस प्रकार लिखा गया है कि गोले दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास क्या कहलाती है, द्वारक कहलाती है। द्वारक को हम लोग ए के द्वारा दिखाते हैं, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और दोस्तों जो दर्पण होता है ना उसका एक साइड क्या होता है, पॉलिश किया होता है, ठीक है। दर्पण का एक साइड क्या होता है दोस्तों, पॉलिश क्या होता है, यानी कि रसदित क्या होता है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। ये आपका कौन सा दर्पण है, उत्तल दर्पण है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे क्या कहलाएगा दोस्तों, गोले दर्पण का द्वारक, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि यदि किसी बिंब की प्रतिबिंब का आवर्धन, जिसको हम लोग क्या कहते हैं मैग्निफिकेशन कहते हैं, और ऋणात्मक है तो उस प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो फ्रेंड है यहाँ पे जब भी मैग्निफिकेशन मैग्निफिकेशन जब भी नेगेटिव हुआ, ठीक है, तो वो दर्पण के केस में होता है नेगेटिव, ठीक है। और दोस्तों जब भी नेगेटिव हो गया तो वो प्रतिबिंब की जो प्रकृति होगी ना दोस्तों क्या होगी, वास्तविक तथा उल्टा होगी। क्या होगी दोस्तों, वास्तविक तथा उल्टा, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अगर आपके एग्जाम में ये पूछा जाए कि अगर जब भी एम यानी कि मैग्निफिकेशन धनात्मक हुआ तो प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी दोस्तों, आभासी और सीधा होगी। क्या होगी, आभासी और सीधा। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बोर्ड एग्जाम में 110% पूछे ही जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए फोकस दूरी जो होती है ना वक्रता त्रिज्या क्या होती है, आधी होती है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। यानी कि एफ बराबर क्या होता है दोस्तों, आर बाई टू होते हैं। अगर आपसे ये पूछा जाए कि अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या उसकी फोकस दूरी की क्या होती है दोस्तों, दोगुनी होती है, यानी कि आर बराबर टू एफ होता है। और दोस्तों यहाँ पे एफ बराबर आर बाई टू, तो यहाँ पे अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होगी, आधी हो जाएगी, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं ये सभी प्रश्न आपको काफ़ी अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि प्रतिबिंब का आकार हमेशा वस्तु के आकार के बराबर है तो दर्पण होगा। तो आपको हम बार बार बताते हैं दोस्तों, जो समतल दर्पण होता है ना, जो समतल दर्पण होता है इसमें जो प्रतिबिंब का आकार होता है वस्तु के आकार के बराबर होता है, ठीक है। और इसको भी याद कर लीजिएगा दोस्तों, प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है, वो कौन सा दर्पण होता है, सिर्फ और सिर्फ समतल दर्पण ही होता है, ठीक है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये समतल दर्पण जो प्रतिबिंब बनता है ना दोस्तों कैसा बनता है, सीधा बनता है। और दोस्तों ये उत्तल दर्पण में भी प्रतिबिंब कैसा बनता है दोस्तों, सीधा बनता है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि 110% पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे जो सर्च लाइट है ना इसका जो परावर्तक सतह होता है वो कौन सा दर्पण का होता है, वो होता है दोस्तों अवतल दर्पण का। कौन सा दर्पण का होता है, अवतल दर्पण, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। उससे पहले जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि परावर्तन के नियम से निर्धारित होती है, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो प्रकाश का परावर्तन होता है इसका जो दूसरा नियम होते हैं ना दोस्तों, क्या होते हैं कि आपतन कोण जो होते हैं ना परावर्तन कोण के बराबर होते हैं, यानी कि कोण आई जो होते हैं ये किसके बराबर होते हैं, कोण आर के बराबर होते हैं। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण यहाँ पे क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, इसलिए क्लास को बिल्कुल आप शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखते हुए चलिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण उपयुक्त होता है। तो फ्रेंड दाढ़ी बनाने में अर्थात हजामती दर्पण के रूप में हम लोग कौन सा दर्पण का उपयोग करते हैं हजामत बनाने के लिए? तो हजामत बनाने के लिए जो है ना दोस्तों अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं, क्योंकि अवतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है बड़ा बनता है, वस्तु से बड़ा बनता है, ठीक है। इसलिए दाढ़ी जो है ना दोस्तों इसको बड़ा करके दिखाता है, एक एक चीज जो दाढ़ी का जो पार्टिकल्स होते हैं, जो दाढ़ी होते हैं ना, इसको बड़ा करके दिखाता है। वो कौन सा दर्पण होता है दोस्तों? अवतल दर्पण। अवतल दर्पण में प्रतिबिंब कैसा बनता है? बड़ा बनता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि आपको बताना है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, ठीक है। तो फ्रेंड हम आपको बार बार बताते हैं जो समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है ना दोस्तों वो कैसा बनता है, काल्पनिक बनता है, या फिर आप कह सकते हैं आभासी, या फिर वर्चुअल भी कह सकते हैं, काल्पनिक या फिर आभासी या फिर वर्चुअल। इसमें समतल दर्पण में कैसा प्रतिबिंब बनता है दोस्तों, काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि गोले दर्पण में फोकसांतर एवं वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध है, अथवा गोले दर्पण का फोकसांतर उसके वक्रता त्रिज्या की कितना गुना होता है दोस्तों। आप सभी को पहले बताते हैं जो गोले दर्पण में जो फोकसांतर होती है और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध होती है, एफ बराबर क्या होता है दोस्तों, आर बाई टू होता है, ठीक है। क्या होता है, एफ बराबर आर बाई टू, जो कि यहाँ पे ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है। और दोस्तों गोले दर्पण का जो फोकसांतर होता है ना उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है दोस्तों, आधी होती है, इसीलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी यहाँ पे कितना दिया हुआ है दोस्तों, दस सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो उसकी वक्रता त्रिज्या क्या होगी। तो सबसे पहले यहाँ पे माइनस दस सेंटीमीटर होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे दर्पण कौन सा है दोस्तों, अवतल दर्पण है, क्योंकि अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है, ऋणात्मक होती है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि इसकी वक्रता त्रिज्या क्या होती है, तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, एफ बराबर आर बाई टू होता है। क्या होता है, एफ बराबर जो होते हैं ना आर बाई टू होता है, ठीक है। तो फ्रेंड है यहाँ पे देखिएगा फोकस दूरी यहाँ पे आपसे पूछ रहा है, हालांकि सॉरी यहाँ पे त्रिज्या पूछ रहा है, ठीक है, त्रिज्या यानी कि यहाँ पे आर बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, टू एफ हो जाएगा। आर बराबर क्या हो जाएगा, टू एफ। तो यहाँ पे हम लोग दो को सिंपली फोकस दूरी यानी कि माइनस दस से गुना कर देंगे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस बीस सेंटीमीटर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, माइनस बीस सेंटीमीटर, जो कि यहाँ पे ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ होना चाहिए माइनस बीस सेंटीमीटर, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना कि काल्पनिक प्रतिबिंब हमेशा होता है। तो फ्रेंड है काल्पनिक प्रतिबिंब हमेशा क्या होता है दोस्तों, सीधा होता है। क्या होता है, सीधा। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और दोस्तों जो आपका वास्तविक प्रतिबिंब होता है ना वो हमेशा क्या होता है, उल्टा होता है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। वास्तविक प्रतिबिंब क्या कैसा होता है दोस्तों, उल्टा होता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि निर्गत किरण और अभिलंब के बीच बने कोण को क्या कहते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड है निर्गत किरण और अभिलंब के बीच जो कोण बनता है ना दोस्तों उसको हम लोग क्या कहेंगे, ये आपका क्या हो गया दोस्तों, निर्गत किरण हो गया, ठीक है। ये आपका कौन सा किरण हो गया, निर्गत किरण। और ये हो गया दोस्तों अभिलंब। इनके बीच जो कोण बनता है ना दोस्तों उसको हम लोग क्या कहते हैं, निर्गत, निर्गत क्या कहते हैं दोस्तों, निर्गत कोण कहते हैं, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत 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 महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना कि किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है, बन, बनता है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए वो कौन सा दर्पण होता है जिसमें वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। तो वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब किस कौन सा दर्पण में बनता है दोस्तों, अवतल दर्पण में वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बनता है। और दोस्तों ये जो समतल दर्पण में बनता है ना वस्तु के बराबर प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। और दोस्तों ये जो उत्तल दर्पण होता है ना दोस्तों इसमें वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो अवतल दर्पण में वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब और समतल दर्पण में वस्तु के बराबर प्रतिबिंब और उत्तल दर्पण में वस्तु के वस्तु से छोटा प्रतिबिंब, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि किस गोले दर्पण की फोकस वक्रता त्रिज्या 50 सेंटीमीटर है तो उसकी फोकस दूरी क्या होगी। तो फ्रेंड आपको यहाँ पे साफ साफ दिया हुआ है वक्रता त्रिज्या बराबर 50 सेंटीमीटर और यहाँ पे आपसे पूछ रहा है एफ यानी कि फोकस दूरी जो होती है ना दोस्तों वक्रता त्रिज्या की क्या होती है, आधी होती है। तो यहाँ पे आर का मान जो दिया हुआ है 50 दिया हुआ है, बट्टा टू कर देंगे, इसको जब आप काटेगा तो 25 दूना 50 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फोकस दूरी कितना निकल के आया दोस्तों, 25 सेंटीमीटर, जो कि यहाँ पे ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से गुजरेगी, काफी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ये आपका अवतल दर्पण हो गया, ठीक है, अवतल दर्पण ये आपका मुख्य अक्ष हो गया। तो फ्रेंड मुख्य अक्ष के लंबवत, मतलब आपको ये चीज पता होना चाहिए, जब भी कोई किरण, जब भी कोई प्रकाश किरण दर्पण पर आपतित होती है, ठीक है, और परावर्तन परावर्तन के बाद मतलब क्या होते हुए गुजरता है, कौन सा बिंदु होते हुए गुजरता है, वही आपको बताना है, ठीक है।
ठीक है, तो फ्रेंड जब भी कोई प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर किसी दर्पण पर आपतित होती है और परावर्तन के बाद जिस बिंदु से गुजरती या फिर गुजरती हुई प्रतीत होती है वो क्या कहलाता है दोस्तों? फोकस कहलाता है। क्या कहलाता है? फोकस। फोकस को हम लोग कैपिटल एफ के द्वारा दिखाते हैं, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि साइड मिरर के रूप में प्रयुक्त होता है। ठीक है, तो फ्रेंड ये साइड मिरर के रूप में कौन सा दर्पण का उपयोग करते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? पार्श्व पक्ष दर्पण कहते हैं। ठीक है, साइड मिरर। ठीक है, तो साइड मिरर के रूप में हम लोग कौन सा दर्पण का उपयोग करते हैं दोस्तों? उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं पीछे का दृश्य देखने के लिए। ठीक है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि किस दर्पण से वस्तु मतलब किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, तो उत्तल दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, इसीलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि एक उत्तल गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब बनता है। ठीक है, तो देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया गया है आभासी या फिर वास्तविक या फिर आकार से बड़ा या फिर उल्टा। ठीक है, तो एक उत्तल गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब जो बनता है ना दोस्तों, कैसा बनता है? आभासी बनता है। कैसा बनता है? आभासी, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है। मोटर गाड़ी के चालक के सामने कौन सा दर्पण लगा रहता है? उत्तल दर्पण लगा रहता है। कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण। इसीलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि गोले दर्पण के ध्रुव से वक्रता केंद्र की दूरी क्या कहलाती है, वही आपको बताना है। तो यहाँ पे प्रश्न ये था दोस्तों कि गोले दर्पण के ध्रुव और वक्रता केंद्र की दूरी क्या कहलाती है। ये आपका गोले दर्पण में अवतल दर्पण है, ठीक है, ये आपका क्या होता है दोस्तों? ध्रुव होता है। ठीक है, इसी से सभी दूरियां मापी जाती है। ठीक है, गोले दर्पण के ध्रुव से सभी दूरियां मापी जाती है। ठीक है, और दोस्तों वक्रता केंद्र को हम लोग सी के द्वारा दिखाते हैं। ये आपका क्या है दोस्तों? वक्रता केंद्र है। और ध्रुव और वक्रता केंद्र की जो बीच की दूरी कहलाती है ना दोस्तों, क्या कहलाती है? वक्रता त्रिज्या कहलाती है। क्या कहलाती है? वक्रता त्रिज्या। और दोस्तों वक्रता त्रिज्या को हम लोग कैप मतलब किसके द्वारा दिखाते हैं दोस्तों? कैपिटल आर के द्वारा दिखाते हैं। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब इनमें से किस दर्पण से प्राप्त होता है। ठीक है, तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब किस दर्पण से प्राप्त होता है वही आपको बताना है। तो उत्तल दर्पण से प्राप्त होता है वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वस्तु से बड़ा और आभासी प्रतिबिंब किस दर्पण से प्राप्त होता है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो आपका अवतल दर्पण होता है ना दोस्तों, इसमें कैसा प्रतिबिंब बनता है? बड़ा, छोटा, बराबर, आभासी, काल्पनिक, वास्तविक, सभी प्रकार के प्रतिबिंब बनता है। वो कौन सा दर्पण होता है? अवतल दर्पण होता है। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहाँ पे आपको बताना है कि अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या उसकी फोकस दूरी की क्या होती है। तो हम आपको बार बार बताते हैं, जो वक्रता त्रिज्या होती है ना, फोकस दूरी की क्या होती है दोस्तों, दोगुनी होती है। क्या होती है? दोगुनी होती है। इसलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे हम फाइनली जो है ना क्लास टेन के फिजिक्स का जो फर्स्ट चैप्टर है prakash ka pravartan में हम लोग काफ़ी महत्वपूर्ण 40 प्लस मोस्ट इंपोर्टेंट है ऑब्जर्व क्वेश्चंस को देख चुके हैं। अगर आप ये सभी प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़ लेते, याद कर लेते हैं ना, तो आपके मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में आपसे एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, मेरा गारंटी है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थियों को ऑनलाइन टेस्ट वगैरह देने नहीं आता है या फिर पीडीएफ डाउनलोड करने नहीं आता है, तो कैसे आप डाउनलोड कीजिएगा पीडीएफ और ऑनलाइन टेस्ट कैसे दीजिएगा, तो सभी कुछ हम यहाँ पे लाइव टेस्ट लाइव बताएंगे, ठीक है। तो फटाफट से जब तक आप क्लास को लाइक कीजिए दोस्तों, और यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से फटाफट से मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोले कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना सबसे पहले व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, ठीक है। चलिए हम आपको लेके चलते हैं कि आप पीडीएफ को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट या फिर पीडीएफ फिर ऑनलाइन पढ़ने के लिए आपको सिंपली आपको अपने अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर पर चले आना पड़ेगा, फिर गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा मेजर Target, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन को ऑन कर, तो फ्रेंड जैसे यहाँ पे आप सर्च करते हैं ना मेजर Target, तो यहाँ पे सिंपल यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मेजर टारगेट्स डॉट कॉम, यानी कि इसमें आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे इसमें आप क्लिक कर देते हैं तो आप जो है ना दोस्तों हमारे वेबसाइट का जो फ्रंट पेज होते हैं होम पेज में आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो ऑनलाइन टेस्ट पीडीएफ डाउनलोड और यहाँ पे यूट्यूब चैनल जिनके माध्यम से भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो ऑनलाइन टेस्ट देने के लिए सिंपल यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट के बटन पे क्लिक कर देना होगा और इस तरह का अगर विज्ञापन वगैरह आए तो इसको एक बार खोल देना है। उसके बाद यहाँ पे दो से तीन सेकेंड वेट करना है। उसके बाद यहाँ पे बैक चले आना पड़ेगा, ठीक है। तो फ्रेंड जैसे ही बैक आते हैं ना तो फिर इसी में आपको क्लिक कर देना है। तो आप ऑनलाइन टेस्ट के बटन पे जैसे क्लिक कीजिएगा ना दोस्तों, यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट के बटन पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पे डेली धमाकेदार ऑनलाइन टेस्ट चलती है, जैसे कि यहाँ पे अभी चल रहा है tenth Hindi online test Bihar board 2024। तो सिंपली इसमें क्लिक कर देना है, ठीक है। इसमें क्लिक करने के बाद सबसे पहले इसको अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना नाम डालना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिएगा ना तो ऑनलाइन टेस्ट यहाँ पे चालू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बैक आ जाना पड़ेगा। पीडीएफ डाउनलोड के लिए आपको पीडीएफ डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक कर देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी क्लास होगा ना दोस्तों उसका पीडीएफ सबसे ऊपर मिल जाएगा, ठीक है। जैसा कि देख सकते हैं YouTube daily live class free PDF and notes download यहाँ से आपको मिलेगा, ठीक है।
और इनके साथ साथ आप डेली यहाँ पे सब कुछ पढ़ सकते हैं दोस्तों। टो, टोटली यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है क्लास मतलब class 10 2024 के लिए। Science, social science, Hindi में हिंदी, संस्कृत, नॉन हिंदी सब कुछ यहाँ पे मिलेगा, मॉडल पेपर मिलेगा, ठीक है, देख सकते हैं मॉडल पेपर। और यहाँ पे चैप्टर वाइज सभी सब्जेक्ट का objective question answer भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। जो भी विद्यार्थी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए तो फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी बोर्ड एग्जाम की तैयारी काफ़ी अच्छी तरीके से कर सके। तो फिर मिलते हैं यहाँ पे अगले क्लास में दोस्तों। आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you. और यहाँ पे शाम 7 बजे क्लास होगी आज, ठीक है, शाम 7 बजे।